नमस्कार दोस्तों तो देखिए मैंने यहाँ पे आज chane ki bhaji बनाई थी, उसे मैंने काट के बनाया हुआ था बेसन के साथ। तो सबसे पहले आपको भाजी को ना बहुत बारीक काट लेना है, बिल्कुल इसी तरीके से एकदम बारीक काटना है। उससे क्या होगा ना कि बहुत जल्दी पक जाएगी। अगर आप थोड़ा भी बड़ा रखेंगे ना तो इसके रेशे आपके मतलब मुंह में अटकेंगे। अब यहाँ इसके मसाले के लिए मैंने ले लिया है लहसुन, हरी मिर्च, दो टमाटर और अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया था और ले लिया है धनिया। तो यहाँ पे मैं ये सारी चीज़ों को ना मिक्सर में डाल के और इसे ग्राइंड कर लूँगी। इसके मसाले में ना ज़्यादा कुछ नहीं लगता है, बस यही मसाले रखते हैं। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। तो जो ये टमाटर है ना, इसी से जो पानी निकलेगा ना तो मसाला उसी में पिस जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक टमाटर डाला है और उसके बाद मैंने सारे मसाले डाले हैं और एक टमाटर मैं लास्ट में काट के इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे हमें इसका पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसका बहुत अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। तो बिल्कुल इसी तरीके का आपको पेस्ट बनाना है। अगर थोड़े से टमाटर खड़े भी रह जाते हैं ना तो कोई दिक्कत नहीं है, ये भाजी के साथ पक जाएंगे। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ले लिया है सरसों का तेल। तो थोड़ा हमें ज़्यादा क्वांटिटी में ही तेल लेना है। यहाँ पे कम से कम मैंने दो बड़े चम्मच तेल लिया है। अब जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें <clears throat> सफ़ेद तिल डाल देंगे और अच्छी खासी हींग डाल देंगे। यहाँ पे मैंने कम से कम आधे से थोड़ा कम चम्मच ही हींग डाला है और सिर्फ इसी से ये बघारेंगे। अब हींग और जब सॉरी जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा ना तो हम इसमें वो टमाटर का पेस्ट डाल देंगे जो हमने पीस के रखा हुआ था। और अब देखिए जब ये टमाटर का पेस्ट थोड़ा सा ना तेल छोड़ देगा तो इसमें हम डाल देंगे बेसन। तो ये बेसन कम से कम मैंने आधा कटोरी लिया है और इस बेसन को हम बहुत अच्छे से भूंज लेंगे पूरे मसाले के साथ मिलाते हुए। तो जब हम इस बेसन को इसमें मिलाएंगे ना तो अपनी ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाएगी। मतलब ये एकदम सूखी है ना, लेकिन ये ग्रेवी टाइप की ही दिख रही है। तो अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है और मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है ना तो आप इसे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अब जैसे ही हमारा बेसन थोड़ा सा तेल छोड़ देगा तो हम यहाँ पे डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो हमें नमक कम ही रखना है, क्योंकि क्या होगा ना कि हमारी भाजी थोड़ी सी पचक जाएगी। जब ये मतलब पकेगी तो थोड़ी कम हो जाएगी, तो हमें उस हिसाब से ही इसमें नमक रखना है। और ये देखिए नमक के बाद हमने अच्छे से चलाया तो हमारे मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब यहाँ पे हमने जो chane ki bhaji काट के रखी हुई थी ना वो डाल देंगे। तो ये पूरी भाजी हम डाल देंगे इसमें और इसे बहुत अच्छे से चला लेंगे।
तो ये भाजी खाने में इतनी गज़ब की लगती है और सबसे ज़्यादा ये रोटी के साथ ही अच्छी लगती है। तो इसे हम बहुत अच्छे से चलाते हुए और एकदम लो फ्लेम पे इसे पकाना है। तो इसे पकने में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। आपको लो फ्लेम पे ही इसको पकाते जाना है। और ये देखिए मेरी भाजी कितने अच्छे से पकती जा रही है और ये थोड़ा मोड़ा नीचे लगेगी ना तो उससे कुछ नहीं है, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए एकदम हरी हरी है लेकिन ये एकदम पक चुकी है। तो यहाँ पे मेरे chane ki bhaji हो चुकी है बिल्कुल रेडी। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.